What is up everybody, अपने पिछली वीडियो में हम लोगों ने देखा था Break and Continuous Statement क्या होता है हम लोगों ने आर काफी कुछ सीखा इस Python Tutorial की स्रीज में बिना टाइम को वेस्ट की मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि कि ऑपरेटर्स क्या होते हैं और किस किस तरह की ऑपरेटर्स होते हैं Python के अंदर और उनको किस तरह यूज करना है तो आप इस वीडियो को देखते रहिए और हम जो इसी बारे में बात करने माले है तो अब क्या करेंगे आपर हम लोग पाइचाम प्रोजेक्ट में जाकर यहां पर एक जो है सबसे पहले Python फाइल बना लेते हैं अलग से अपी रेटर्स डबल स्कू लगाए मैंने मैं काफी डरता हूँ कि मेरा जो फाइल का नाम है वो कहीं Python प्रोग्राम के नाम से मैच ना हो जाए यानि कि किसी Python module के नाम से भी मैच ना हो जाए गल्टी से इसलिए मैं क्या करता हूँ ऐसा नाम चिडने की कोशिच करता हूँ कि किसी module का ना ना हो ताकि मुझे प्रोब्लम ना कि मैंने अमने लाइफ में बहुत जादा प्रोब्लम लेता हूं in python. यहां पर generally हमारे जो operators होते हैं python में वो primarily इन तरह के होते हैं. एक तो होता है arithmetic operator, एक होता है assignment operator, एक होता है comparison operator, एक होता है logical operator, फिर होता है identity operators, फिर होते है membership operator, और होते है bitwise operators. इसको दरा comment आउट कर लेता हूँ. अब start करते है arithmetic operators से. arithmetic operators वो होते हैं जो कि numerical calculation करने में मदद करते हैं जैसे मानलो मैं अगर यहाँ पर लिखो print और मैं मानलो यहाँ पर लिख दो 5 plus 6 is और उसके बाद यहाँ पर लिख दो 5 plus 6 और मैं इसको आप लोग को run करके दिखा हूँ तो देखो मैंने plus operator से जो है 11 यहाँ पर print करा दिया उसे के साथ साथ में minus, times, divide यह सब चीज़े भी यहाँ पर लिख सकता हूँ तो मैं आपर क्या करूँगा अगर 5 minus 6 लिखूँगा तो मुझे minus 1 मिलेगा उसे के साथ साथ में आपर 5 multiply by लिखूँगा अगर तो मुझे मिलेगा 6, 5, 3, divide अगर यहाँ पर लिखूँगा मैं उसकी value यह integer में round करके देता है तो यह 0 दे रहा है क्योंकि मैंने आवर 15 नहीं किया मुझे यहाँ पर 15 करना पड़ेगा अब मैं इसको run करूँगा देखो यहाँ पर 6, 2 जा 12 होता है और बाकी यह भूल जाता है और 2 को यह दे देता है तो point के बाद जो भी होता है उसको ignore करके यह देता है इसको कहते है floor division operator अगर आप लोग को mathematics में पता है कि floor क्या होता है तो आप लोग जो है इससे familiar होंगे अब मैं क्या करूँगा यहाँ पर print करके आप लोग को एक और चीज़ दिखाऊँगा double star operator वो क्या होता है हमारा double star होता है exponential operator उससे क्या होता है वो raise कर देता है exponent यह 5 to the power 6 हो गया यह 5 to the power 6 यह होता है यह 5 to the power 6 यह होता है यह 5 को अगर आप 5 5 5 5 5 5 बार करेंगे multiply मैं 3 करके दिखाता हूँ ताकि 125 हो जाए यहाँ भी 3 करना पड़ेगा जो बचेगा जब मैं 5 को 3 से डिवाइट करूँगा अगर मैं 5 को 5 से करूँ तो obviously remainder 0 बचने वाला है और यह आपर देखो आप लोग 0 print हो रहा है तो यह जो operators है यह आप लोग को अपने ध्यान में रखने है कभी भी आप कोई भी Python program बना रहे हैं तो यह थे हमारे arithmetic operators तो मैं यह आपर लिख देता हूँ arithmetic operators अब मैं जो बात करने वाला हूँ इसे की नाम बता रहा है अगर हमें किसी number में एक value assign करनी है किसी variable में हमें किसी variable के नाम में कोई value assign करनी है तो हम use करते है assignment operator का जैसे मैं आपर लिख दूँ x is equal to 5 तो equals to एक assignment operator है जो कि x में 5 की value को भर देगा x एक variable बन जाएगा यानि कि डबबा बन जाएगा जैसे मैंने already आपको बताया और x में आजाएगी 5 value अब मैं आपर अगर print x करूँगा तब आप लोग यहाँ पर देखो मुझे 5 मिलेगा लेकिन मैं इसको जारा comment out कर देता हूँ यहाँ रहने देते हैं कोई attention नहीं है आप लोग यहाँ पर focus करें यह मैं काम करता हूँ यह प्रेंट कर देता हूँ assignment operators अब मैं इसको run करता हूँ तो assignment operator के बाद जो आ रहा है आप उस पर focus करें अब अगर मैं क्या करता हूँ x plus equals to 7 कर देता हूँ यहाँ फिर कर देता हूँ x is equal to x plus 7 यह क्या होता है plus equals to क्या करता है हमारा यह operator होता है जो कि उस number में 7 जोड़ देगा अगर मैं आप 10 लिखोंगा तो 10 जोड़ देगा ऐसा होता है मैं run करके आपको दिखाता हूँ इसके पाद मैं print भी करता हूँ x पर search कर सकते है assignment operators क्या क्या होते है उस हिसाब से आपको मिल जाएगा आपको समझ गयोंगे इसका मतलब क्या है इसका मतलब है x equals to x percent 7 इसको percent equal to seven के तोर पर लिग दिया जाता है इसके बाद चलते हैं comparison operators की तरफ अब comparison operators हमारे कितने तरह की होते हैं ये भी मैं आप लोग को दिखा देता हूँ मैं काम करता हूँ इसको मैं अभी comment out कर रहा हूँ आप लोग को मुझे code देना है मैं मिटाई देता मैं भी इसको comment out करता हूँ तो प्रोग्राम को run करूँगा तो कुछ नहीं आना चाहिए नम खाली प्रोग्राम है यहाँ पर जो मैं लिखोंगा उसका output आपको दिखेगा अगर मैं लिखोंगा print i equals to equals to 5 अगर मैं आपर i equals to 8 करता हूँ तब क्या मिलेगा मुझे मुझे मिलेगा false क्योंकि यह बात गलत उसी के साथ साथ अगर मैं not equals to 5 करूँगा तब यह false return करेगा और उसी के साथ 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 अगर मैं greater than करूँगा तब भी false return करेगा यह बड़ा तो है नी 5 से और उसी के साथ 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 में greater than equal to कर देता हूँ तब यह true return करेगा क्योंकि वो true return तब करता है जब यह greater than हो यह equal to हो और इसको print करूँ तब यह true print करेगा अब बात करते हैं हमारे पास logical operators की तो मैं यहाँ से copy कर लेता हूँ logical operators और यहाँ पर नीचे मैं यहाँ पर logical operators लिख देता हूँ अब मैं आपर क्या करने वाला हूँ यहाँ पर मैं लिखूँगा a is equal to true और b is equal to false अगर मैं आपर लिखूँ प्रिंट करूँ a and a तब true and true क्या होगा true हो जाएगा तो यहसी कि आप लोग देख सकते हैं आपर true मेरा प्रिंट हो चुका है अगर लेकिन मैं अगर a and b करूँ तब क्या होगा दोनों को true होना चाहिए इसलिए false प्रिंट हो जाएगा true and false होगा false आप लोग ने अगर boolean algebra पढ़िये तो आप लोग को यह बहुत सह प्रिंट कर देगा python programming में यह बहुत जादा यूज तब होगा जब आप लोग जी वागरा बनाएंगे इसलिए इसको समझना बहुत ज़रूरी है बस आप लोग को सीखना क्या है a और b क्या होता है यह सारे आपको याद करने देखो जो boolean to table होती है and operator की और operator की वो simply आप कि दोनों जब सच हो तब and भी सच हो जाएगा तो and operator true return करेगा और मतलब होता है कि दोनों मिज़े कोई भी एक अगर सच हो तो तो यह होते हैं हमारे logical operators इसके बाद बात करते हैं identity operators हमारे होते हैं is और is not तो अगर मैं आप लिखूं a is b तब क्या होगा क्या a b है क्या true false है न अगर मैं यहाँ पर five is not seven कर दूँ तब भी मेरा क्या return करेगा true return करेगा लेकिन अगर मैं five is not zero कर दूँ sorry five is not five कर दूँ तब ही क्या return करेगा false return करेगा क्योंकि five तो five ही है तो is or is not जैसे English में होता है उसी तरह हमारे identity operators भी काम करते हैं मैं copy करके यहाँ लिख देता हूँ इस membership operator क्या होता है in not in जैसे कि मैंने बताया आपको मालो एक list मैं बना दूँ यहाँ पर उसमें मैं कुछ ऐसे लिख दूँ three three two और two और 33 और 35 और 32 लिख दूँ आपर कॉमा लगा देता हूँ 39 लिख के कॉमा बताये तो अब अगर मैं print करूं list 32 in list अब मैं इसको print करूं अगर तब क्या होगा तो true print हो गया मैं इसको जरा comment out कर देता हूँ तो true print हो गया क्योंकि 32 में लिस्ट में है लेकिन अगर 324 में list में कर दूँ अगर तब क्या होगा false हो जाए क्योंकि 324 list में नहीं है लेकिन अगर मैं इसको not in कर दूँ तब यह बास सच हो जाएगी क्योंकि 324 list में नहीं है तो 324 not enlist जो है true हो जाएगा तो यह आपर true return करेगा तो मैं आचा करता हूँ membership operator आप लोग को समझ में आ रहा होंगे अब हम बात करेंगे bitwise operators की जो कि हमारे last तरह की operators है अब आपको रटने की जरूरत नहीं की कौनसा operator क्या है यह सब याद रखने के कोई जरूरत नहीं है बस आप लोग functions याद रख लो अगर आप लोग को exam लिखने जा रहे हो तो बात अलग है वैसे इस चीज़ को रटने की कोई जरूरत नहीं है अब bitwise operators क्या होते है bit के की काम करते है अब जैसे मैं 2 की बात करूँ तो वो हमारा binary में क्या होता है वो होता है हमारा 1 0 3 की बात करो तो वो हमारा binary में क्या होता है 1 1 होता है और 0 और 1 हमारा binary में होता है 00 और 1 हमारा binary में होता है 01 तो ये binary अगर आप लोग पड़ी होई है अच्छे से तब आप लोगो पता होगा लेकिन अगर binary में आप लोग नहीं गुसने चाते हैं अभी तो आप इसको skip भी कर सकते हैं लेकिन आप मेरी बात को सुन लीजाए जितना मैं बता रहा हूँ 0 होता है 0 0 1 होता है 0 1 2 होता है 1 0 3 होता है 1 1 अब अगर मैं यहापर print करूँ और मैं यहापर लिखूँ 0 & 1 मैंने सिर्फ इतना print किया तो यह कह रहा है 0 अब इसने 0 क्यों print किया मैं इसको दरा comment out कर देता हूँ इसने 0 print इसलिए किया क्योंकि 0 & 0 क्या होगा 0 हो जाएगा और 0 & 1 क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा तो 00 हो जाएगा 00 क्या होता है 0 होता है अगर मैं यहापर और कर देता और के लिए हम क्या use करते है एक डंडा यूज करते है खड़ा हुआ पहलाल वाला जो कि हमारा backspace के बराबर में printer के उपर होता है इसको ढूंड लेना आप अब मैं इसको run करूँगा तो यह क्या print करेगा इसने one print किया क्यों print किया क्योंकि यह मैंने और लगाया था अब zero और one के बीच में मैंने और करा दिया तो 00 क्या हो जाएगा और में zero हो जाएगा मैं लिख दूँगा 0, Phir 01 क्या हो जएगा और मेरा और मैं, मैं क्या लिख दूँगा 1 और 01 क्या होता है, 1 होते है, इसलीए 1 ettord कर दिया, अब अगर मैं यही काम 3 के साथ कराता है इसका, और मैं print करूँ इसको तो क्या होगा 3 आ गया, क्यों आए 3? 0 क्या होता है, 0-0, 1 होता है 3 होता है 1-1 फिर मैं क्या करूँगा, 0 को लिखूँगा और 3 को लिखूँगा 0 और 1 का और कराएंगे तो क्या हैohana 1 आएगा, जुसका answer आएगा 1 और उसके बाद 0, 1 का फिर से और कराएंगे तो 1 आएगा तो 1, 1 आएगा, 1, 1 क्या होता है? 3 होता है, तो मैं आशा करता हूँ, समझ में आ गया होगा ही तो bitwise and और bitwise or operator भी आप लोग को पता चल गया होगा क्या होता है, अब bitwise not operator भी होता है, zor operator भी होता है, 0 fill मैंने आप लोग को दो operators पता है, एक and, एक और आशा करता हूँ, समझ में आया होगे यहाँ पर आप लोग के reference के लिए लिख देता हूँ 0 and 1 या फिर 2 भी चलेगा, इसको print करता हूँ 0 and 2 क्या print करेगा? 0 print करेगा क्योंकि 0 और 0 का end sorry, 0 और 1 का end क्या होगा? 0 होगा, और 0 और 0 का end भी 0 होगा तो 0 and 2 क्या हो जाएगा? 0 हो जाएगा तो यह कभी-कभी हमारी जो competitive problem से उनको solve करने में मदद करते हैं, operators, क्योंकि इस लोड़े fastly implemented होते हैं, और machine जो होती है वो boolean बहुत अच्छी तरह समझती है और boolean logic के साथ काम करना computer को बहुत अच्छा लगता है तो यह थे हमारे operators, इस वीडियो में हम लोगोंने बात की 8 तरह के operators की, आशा करता हूँ, समझ में आ गए होंगे आप लोग को, अब आप लोगो रेटेने की ज़रुवत नहीं, मैं फिर रेटेने की ज़रुवत नहीं, कौन सा operator, कौन सी category में आता है, लेकिन आप लोग अपनी reference के लिए इस code को description से ले लेना, और description से आप इस code को लोगे आप आप लोगे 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 की ज़रुवत लोगे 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 में